साथियों, आज लोकतंत्र की परिभाषा का एक सीमित अर्थ रह गया है कि जनता अपनी पसंद की सरकार चुने और सरकार जनता की अपेक्षा के अनुसार काम करे। लेकिन महात्मा गांधी ने लोकतंत्र की असली शक्ति पर बल दिया। उन्होंने वो दिशा दिखाई जिसमें लोग शासन पर निर्भर न हो और स्वावलंबी बने। साथियों, महात्मा गांधी भारत की आजादी की लड़ाई के केंद्र बिंदु थे, लेकिन पल भर के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि अगर आजाद देश में गांधी जी पैदा हुए होते तो वो क्या करते। उन्होंने आजादी की लड़ाई लड़ी, ये बात महत्वपूर्ण है, लेकिन गांधी जी के कार्यों का विस्तार सिर्फ इतना ही नहीं था। महात्मा गांधी ने एक ऐसी समाज व्यवस्था का बीड़ा उठाया जो सरकार पर निर्भर न हो। महात्मा गांधी परिवर्तन लाए, ये सर्वविदित है, लेकिन ये कहना भी उचित होगा कि उन्होंने लोगों की आंतरिक शक्ति को जगाकर उन्हें स्वयं परिवर्तन लाने के लिए जागृत किया, प्रेरित किया। अगर आजादी के संघर्ष की जिम्मेदारी महात्मा गांधी पर न होती तो भी वो स्वराज और स्वावलंबन के मूल तत्व को लेकर अपना जीवन खपा देते, आगे बढ़ते। गांधी जी का ये विजन आज भारत के सामने बड़ी चुनौतियों के समाधान का बड़ा माध्यम बन रहा है। बीते पांच वर्षों में हमने पीपल्स पार्टिसिपेशन, जन भागीदारी को प्राथमिकता दी है। चाहे स्वच्छ भारत अभियान हो, डिजिटल इंडिया हो, जनता अब इन अभियानों का नेतृत्व खुद कर रही है। साथियों, महात्मा गांधी जी कहते थे कि उनका जीवन ही उनका संदेश है। गांधी जी ने कभी अपने जीवन से प्रभाव पैदा करने का प्रयास नहीं किया, लेकिन उनका जीवन ही प्रेरणा का कारण बन गया। आज हम हाउ टू इंप्रेस उस दौर में से गुजर रहे हैं, लेकिन गांधी जी का विजन था how to inspire. गांधी जी की लोकतंत्र के प्रति निष्ठा की ताकत क्या थी, इससे जुड़ा एक वाक्य मैं जरूर आज आपको कहना चाहूंगा। जब कुछ वर्ष पहले मैं ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ से मिला तो उन्होंने मुझे बहुत भावुकता के साथ एक छोटा सा रुमाल दिखाया था। ये रुमाल खादी से बना रुमाल था जो गांधी जी ने उन्हें उनकी शादी के समय, उनके मैरिज के समय उपहार के तौर पर भेजा था। सोचिए, जिसके साथ सिद्धांतों का संघर्ष था, उसके साथ संबंधों को लेकर कितनी संवेदनशीलता थी, ये महात्मा गांधी का मन बताता है। वो उनका भी भला चाहते थे, सम्मान करते थे जो उनके विरोधी थे, जिनके साथ वो आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे। साथियों, सिद्धांतों के लिए इसी प्रतिबद्धता ने गांधी जी का ध्यान ऐसी सात विकृतियों की तरफ खींचा जिनके प्रति सभी को जागरूक रहना चाहिए। और उनकी ये सातों बातें आज भी रिलेवेंट है, आने वाले कल भी रिलेवेंट रहने वाली है। उन सात बातें हैं: wealth without work, pleasure without conscience, knowledge without character, business without ethics, science without humanity, religion without sacrifice, politics without principle. चाहे क्लाइमेट चेंज हो या फिर आतंकवाद, भ्रष्टाचार हो या फिर स्वार्थपरक सामाजिक जीवन, गांधी जी के ये सिद्धांत हमें मानवता की रक्षा करने के लिए मार्गदर्शक की तरह काम करते हैं। मुझे विश्वास है कि गांधी जी का दिखाया ये रास्ता बेहतर विश्व के निर्माण में प्रेरक सिद्ध होगा। मैं समझता हूं कि जब तक मानवता के साथ गांधी जी के विचारों का ये प्रवाह बना रहेगा, तब तक गांधी जी की प्रेरणा और प्रासंगिकता भी हमारे बीच बनी रहेगी। मैं फिर एक बार आप सभी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। Thank you.